ब्रह्मचर्य का पालन करने के लिए आपको अपने शरीर, इंद्रियों, मन और बुद्धि की ताकत की जरूरत होती है। अगर आप ब्रह्मचर्य को सभी नियमों और सही मेथड से करते हैं तो आपको सिर्फ 30 दिनों तक ब्रह्मचर्य का पालन करने से ब्रह्मचर्य का फायदा मिलना शुरू हो सकता है। पुराणों में बताया गया है कि ब्रह्मचर्य की सही और पूरी समझ इंसान को आखिर में मोक्ष तक ले जाती है। ब्रह्मचर्य ये एक ऐसा शब्द है जो भारत में बहुत ही कॉमन है। जब तक मैंने इसके बारे में डिटेल में नहीं पढ़ा था, मुझे शायद ऐसा बहुत कुछ पता था जो सच नहीं है। जैसे ब्रह्मचर्य का मतलब सिर्फ सीमेन रिटेंशन है। जो ऋषि मुनि बनना चाहता है उसी को ये फॉलो करना चाहिए। अगर आप अपनी जिंदगी जी चुके हैं तो संन्यासी बन जाओ या ब्रह्मचर्य को फॉलो करो। बच्चे ब्रह्मचर्य को फॉलो नहीं कर सकते, शादीशुदा लोग ब्रह्मचर्य को फॉलो नहीं कर सकते, लड़कियां भी ब्रह्मचर्य को फॉलो नहीं कर सकती। लेकिन इसमें से कुछ भी सच नहीं है। और जब से मैंने इसे जाना तब से मैं अपने काम के साथ साथ बेहतर जिंदगी की ओर निकल पड़ा हूँ और जिंदगी के हर एरिया में बड़े बदलाव देख पा रहा हूँ। तो आज हम इसी के बारे में डिटेल में जानेंगे और देखेंगे कि कैसे हम अपनी जिंदगी में ब्रह्मचर्य को फॉलो करके हम अपनी जिंदगी को पूरी तरह से बदल सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ब्रह्मचर्य क्या है। जैसा कि हमने सुना है कि भगवान श्री हनुमान जी, आदि शंकराचार्य जी और भी बहुत से लोगों ने जीवन भर ब्रह्मचर्य का पालन करके बहुत बड़े बड़े काम किए। इनके लिए ब्रह्मचर्य से मतलब सिर्फ अपनी एनर्जी को खराब करने की बजाय एक सही जगह लगाने से है। ब्रह्मचर्य दो शब्दों ब्रह्म और चर्य से मिलकर बना है, जिसका सीधा मतलब ज्ञान हासिल करने के लिए जीवन बिताना होता है। ब्रह्मचर्य योग के फाउंडेशन पिलर में से एक है। ब्रह्मचर्य का मतलब एक सादा जीवन जीना, अच्छे विचारों के जरिए अपने सीमेन को प्रोटेक्ट करना, मतलब गलत जगह व्यर्थ ना करना, भगवान का ध्यान करना और ज्यादा से ज्यादा सीखना होता है। ब्रह्मचर्य का पालन करते समय लोगों को आने वाले जीवन के लिए ज्ञान हासिल करना होता है। ब्रह्मचर्य से अद्भुत ज्ञान को पाया जा सकता है। ये इतना ज्यादा इफेक्टिव होता है कि वैदिक पीरियड से लेकर आज के समय के भी संतों ने इसको अपनाने के लिए कहा है। ब्रह्मचर्य हमारे जीवन में उतना ही जरूरी होता है जितना जरूरी सांस लेना होता है। आज से पहले हजारों सालों से हमारे संत ऋषि ब्रह्मचर्य का पालन करते आए हैं, क्योंकि ब्रह्मचर्य का पालन करने से हम इस दुनिया की सारी खुशियों को हासिल कर सकते हैं। ब्रह्मचर्य पालन करने वाले लोगों को ही ब्रह्मचारी कहा जाता है। आयुर्वेद में कहा गया है कि ब्रह्मचर्य शरीर के तीन पिलर में से एक मेन पिलर है। आयुर्वेद में शरीर के तीन पिलर्स खाना, नींद और ब्रह्मचर्य है। जो इंसान काफी बीमारियों से घिरा हुआ होता है या अपने जीवन में काफी परेशानियों का सामना करता है, वो ब्रह्मचर्य का पालन करके अपनी हर एक बीमारी और हर एक परेशानी से दूर हो सकता है। वेदों के अनुसार जो इंसान अपनी सेक्सुअल इच्छाओं को कंट्रोल कर लेता है, वो सही मायने में ब्रह्मचर्य का पालन कर सकता है। जिन लोगों की अचानक से मौत हो जाती है, उन्हें मुक्ति हासिल नहीं होती। ऐसी मौत से बचने के लिए ब्रह्मचर्य का पालन करना बहुत जरूरी होता है। ऋग्वेद में कहा गया है कि कोई भी इंसान बिना ब्रह्मचर्य का पालन किए अपनी पूरी उम्र को नहीं जी सकता। पतंजलि में कहा गया है कि ब्रह्मचर्य का पालन करने से विल पावर हासिल होती है। अब जानते हैं कि ब्रह्मचर्य के क्या-क्या फायदे हैं। अगर आप अपने मन, आवाज और बुद्धि को प्योर रखना चाहते हैं तो आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना बहुत जरूरी है।
आयुर्वेद का भी यही कहना है कि अगर आप ब्रह्मचर्य का पालन पूरे तीन महीने तक करते हैं तो आपको अपने मन, आवाज और बुद्धि की ताकत में बदलाव महसूस होगा। जीवन के बड़े बड़े गोल्स को हासिल करने के लिए ब्रह्मचर्य का जीवन में होना बहुत जरूरी है। इसके साथ ही ब्रह्मचर्य का पालन करने से हमें ये फायदे होते हैं। ब्रह्मचर्य का पालन करने से आप अपने मन को अपने कंट्रोल में रख सकते हैं। ब्रह्मचर्य का पालन करने से शरीर में कोई बीमारी नहीं होती। ब्रह्मचर्य का पालन करने से आपका मोराल बढ़ता है। ब्रह्मचर्य का पालन करने से बीमारियों से लड़ने की शक्ति बढ़ती जाती है। ब्रह्मचर्य से कंसंट्रेशन बढ़ता है और आप आसानी से किसी भी चीज को सीख सकते हैं। ब्रह्मचर्य का पालन करने वाला इंसान किसी भी काम को पूरा कर सकता है। ब्रह्मचारी इंसान हर सिचुएशन में स्टेबल रहकर उसका सामना कर सकता है। ब्रह्मचर्य का पालन करने से माइंड पूरी तरह से प्योर हो जाता है। अब जानते हैं कि ब्रह्मचर्य का पालन कैसे करें। जैसे कि ब्रह्मचर्य का मतलब ब्रह्म के रूप में सोचना होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो हर एक पल अपने भगवान पर ध्यान लगाता है वो पूरी तरह से ब्रह्मचारी होता है। ब्रह्मचर्य का पालन करने के लिए आपको अपने शरीर, इंद्रियों, मन और बुद्धि की ताकत की जरूरत होती है और ये सभी तीन तरीकों से हो सकता है। भगवान में अपना पूरा ध्यान लगाने से, ज्यादा से ज्यादा सीखने पर ध्यान देने से और अपने सीमेन को प्रोटेक्ट करने से। अपने सीमेन को सब तरह की चीजों और इच्छाओं से दूर रखकर आप ब्रह्मचर्य व्रत का पालन कर सकते हैं। ब्रह्मचर्य का पालन करने वालों को कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए, ना ही कोई ऐसा रिश्ता रखना चाहिए और ना ही किसी ऐसे सब्सटेंस को लेना चाहिए जिससे उनके सीमेन को नुकसान पहुंचता है। ब्रह्मचर्य में लोगों को चाय, कॉफी, तंबाकू, शराब इन सबसे दूर रहना चाहिए। कुल मिलाकर अपने सीमेन को सेफ रखकर और भगवान में पूरी तरह से ध्यान लगाकर ब्रह्मचर्य का पालन किया जा सकता है। अगर आप ब्रह्मचर्य को सभी नियमों और सही मेथड से करते हैं तो आपको सिर्फ तीस दिनों तक ब्रह्मचर्य का पालन करने से ब्रह्मचर्य का फायदा मिलना शुरू हो सकता है। और अगर आप एक साल तक ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं तो आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस मजबूत हो सकता है और इसके साथ ही आपका स्वास्थ्य भी पहले से बेहतर हो सकता है। ब्रह्मचर्य में किन चीजों से दूर रहना चाहिए? ऐसी बहुत सी चीजें होती हैं जिनसे ब्रह्मचर्य का पालन करने वाले लोगों को दूर रहना चाहिए। जैसे मूवीज। अक्सर मूवीज में कुछ ऐसी चीजें दिखाई जाती हैं जिसमें मन गलत चीजों की तरफ अट्रैक्ट होता है। मन भटकाने वाले लिटरेचर, नॉवेल्स, मैगजीन्स, एडवर्टाइजमेंट्स और तस्वीरों को भी देखना और पढ़ना नहीं चाहिए। इसके इम्पैक्ट से हेल्थ और कैरेक्टर को भी बहुत नुकसान पहुंचता है। ब्रह्मचर्य के अकॉर्डिंग लड़के और लड़कियों को एक दूसरे को नहीं छूना चाहिए। अक्सर लड़के दूसरे लड़कों के साथ हंसी मजाक करते हैं। ऐसा करने से वो इम्प्योर हो जाते हैं। इसलिए ऐसा करने से लड़कों को बहुत ही ज्यादा बचना चाहिए। लड़के और लड़कियों को किसी को भी गलत इरादे से नहीं देखना चाहिए। कभी भी पॉर्न से रिलेटेड बातचीत भी नहीं करनी चाहिए और इसके साथ हंसी मजाक भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे मन की बीमारियां पैदा होती हैं। कुल मिलाकर आप जितना ज्यादा अपनी इच्छाओं को कंट्रोल कर सकते हैं और अपोजिट जेंडर से जितनी ज्यादा दूरी बना सकते हैं, आप उतनी ही अच्छी तरह से ब्रह्मचर्य का पालन कर सकते हैं। इसका मतलब है कि हर किसी के लिए आपके विचार पवित्र होना बहुत जरूरी है और जिस भी वजह से आपके मन में गलत भावनाएं आती हैं उनसे जल्दी से जल्दी दूरी बना लें। अब जानते हैं कि स्टूडेंट के जीवन में ब्रह्मचर्य की क्या इंपॉर्टेंस है। स्टूडेंट्स के लिए उनकी नॉलेज ही ब्रह्म के इक्वल होती है। मतलब एक स्टूडेंट का काम सिर्फ अपनी नॉलेज को बढ़ाना होता है।
स्टूडेंट को ब्रह्म के बारे में सोचने के साथ पूरा ध्यान लगाकर अपनी नॉलेज को हासिल करना होता है। ब्रह्मचर्य का पालन करने से उनकी बुद्धि तेज होती है, उनकी याद रखने की शक्ति मजबूत होती है। इसके साथ ही उनके चेहरे पर चमक नजर आती है। इस बात को खुद विवेकानंद जी ने कहा है कि सिर्फ 12 साल तक ब्रह्मचर्य का पालन करने से सबसे अमेजिंग शक्ति हासिल होती है। ब्रह्मचर्य का पालन करने के लिए आपको अपनी उम्र का ध्यान रखना होता है। मतलब हर एक इंसान को 25 साल तक की उम्र तक ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। ब्रह्मचर्य का मतलब एनर्जी को इकट्ठा करना होता है, इसलिए वेदों में ब्रह्मचर्य की इंपॉर्टेंस को बताया गया है। ब्रह्मचर्य का पालन जीवन के पहले 25 साल तक किया जाना चाहिए। पुराणों में बताया गया है कि ब्रह्मचर्य की सही और पूरी समझ इंसान को आखिर में मोक्ष तक ले जाती है। यानी कि ब्रह्मचर्य का पालन करने के दौरान किसी भी तरह के सेक्स से दूर रहने की बात की गई है। अगर आप 25 साल की उम्र से पहले अपनी शक्ति को बर्बाद करने लगते हैं तो आपके पर्सोना का पूरी तरह से डेवलपमेंट नहीं हो पाता। इससे शरीर को कई तरह की बीमारियां हो सकती हैं। मेडिकल साइंस के अकॉर्डिंग शरीर में 25 साल तक की उम्र में सीमेन और ब्लड सेल्स का डेवलपमेंट बहुत तेजी से होता है। उस समय अगर इसे शरीर में एक्यूमुलेट किया जाता है तो इससे शरीर काफी ज्यादा हेल्दी होता है और ये हमारे शरीर को स्ट्रांग रखता है, जिससे कमजोरी नहीं आती है। इसलिए 25 साल की उम्र तक ब्रह्मचर्य का पालन करके सभी तरह की सेक्सुअल एक्टिविटी से दूर रहना चाहिए। लेकिन अगर आप इस उम्र से आगे हैं तो आप भी ब्रह्मचर्य का पालन कर सकते हैं, बस आपको इसके सारे नियमों को मानना होगा। ब्रह्मचर्य का पालन करने के लिए आपके अंदर एक भावना होनी चाहिए और उसके लिए आपको अपने भगवान से मन, आवाज, शरीर से ब्रह्मचर्य का पालन करने की शक्ति मांगनी चाहिए। मन को कंट्रोल करने के बजाय उन रीजंस को ढूंढ निकालें जिससे मन किसी तरह की परेशानी में फंस जाता है और इसके बाद तुरंत ही उस चीज को खुद से दूर करें। ब्रह्मचर्य के पालन से होने वाले फायदे और इससे होने वाले नुकसान को एनालाइज करें। जब आप अपने आप में इससे होने वाले नुकसान को पहचान लेते हैं तब आप तभी से ब्रह्मचर्य बनने की शुरुआत कर सकते हैं। मन, आवाज और शरीर से जो भी गलत विचार, इच्छाएं आपके सामने पैदा होती हैं, उन सभी के लिए बुरा फील करें। ब्रह्मचर्य की ओर आगे बढ़ने के लिए ऐसा करना बहुत जरूरी है। शादीशुदा लोगों के लिए एक दूसरे की मंजूरी होना जरूरी होता है। मंजूरी से दोनों लोग ब्रह्मचर्य व्रत ले सकते हैं या फिर एक दूसरे की तरफ वफादार रहना शुरू कर सकते हैं और ऐसा करना आज के समय में ब्रह्मचर्य का पालन करने जैसा ही है। अगर आप शादी के बाद ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहते हैं तो अपने पार्टनर से सिर्फ दोस्ती वाला रिश्ता रखना शुरू कर दें। अगर आपका कोई बच्चा है तो कोई बात नहीं, इसके बाद भी दोस्तों की तरह रहें। आप अपने पार्टनर से दूरी बनाकर ब्रह्मचर्य का पालन कर सकते हैं। इसके लिए उनसे अलग सोना शुरू कर दें और एक दूसरे को उस नजरों से देखना बंद कर दें। शादी के बाद भी ब्रह्मचर्य व्रत लेने से आपको आत्मा का सुख मिल सकता है। आपका मन और शरीर बिना बीमारी के होता है और अगर आप सच्चे मन से अपने भगवान में ध्यान लगाते हैं तो आप आसानी से ब्रह्मचर्य का पालन कर सकते हैं। ब्रह्मचर्य का पालन करने के लिए नियमों को माने। ब्रह्मचर्य शरीर से ज्यादा मन पर आधारित है, इसलिए मन को कंट्रोल में रखें और अपने सामने ऊंचे आइडियल्स को देखें। आंख और कान मन के मिनिस्टर हैं, इसलिए गलत तस्वीर और खराब चीजें देखने और गंदी बातें सुनने से बचें। मन को हमेशा कुछ न कुछ चाहिए। जब आप मन को खाली छोड़ते हैं तो गंदे विचार आ सकते हैं, इसलिए हमेशा भगवान का ध्यान करते रहें।
जैसा खाएंगे मन भी वैसा ही रहेगा, इसलिए गरम मसाले, चटनियां, ज्यादा गर्म खाने और मांस, मछली, अंडे, चाय, कॉफी, फास्ट फूड आदि को बिल्कुल भी ना खाएं। रात का खाना सोने से कम से कम दो घंटे पहले खाएं। दूध भी एक तरह का खाना है। खाने और दूध के बीच में तीन घंटे का गैप रखें। कपड़ों का असर मन पर पड़ता है, इसलिए सादे, साफ और सूती कपड़े पहने। खादी के कपड़े पहने तो और भी अच्छा है। सिंथेटिक कपड़े ना पहने। खादी, सूती उन्हीं कपड़ों से जिंदगी की रक्षा होती है और सिंथेटिक और दूसरे तरह के कपड़ों से जिंदगी को नुकसान पहुंचता है। सीधे रीढ़ के सहारे कभी ना सोएं, हमेशा करवट लेके सोएं। अगर आप चारपाई पे सोते हैं तो वो चारपाई मजबूत होनी चाहिए। सुबह जल्दी उठें, सुबह कभी नहीं सोना चाहिए। पान मसाला, गुटखा, सिगरेट, शराब, चरस, अफीम, भांग आदि सभी नशीली चीजों से दूर रहें। चिपचिपी सब्जियां जैसे भिंडी आदि खाएं। हर दिन रात को सोने से पहले ठंडा पानी पेट पर डालने से आपके डाइजेशन को फायदा होगा। बदहजमी और गैस से अपने आप को बचाएं। सेंट, लेवेंडर और परफ्यूम से दूर रहें। इंद्रियों को भड़काने वाली किताबें ना पढ़ें, ना ही ऐसी फिल्में और नाटक देखें। अगर आप शादीशुदा हैं तो अलग बिस्तर पर सोएं। हर रोज सुबह और शाम को एक्सरसाइज, आसन और प्राणायाम जरूर करें। तो दोस्तों, इस टॉपिक से हमने ब्रह्मचर्य के बारे में जाना। ब्रह्मचर्य का पालन करके आप अपनी सभी बीमारियों को दूर करके खुशी को हासिल कर सकते हैं। ब्रह्मचर्य का पालन करने से आपको आखिर में मोक्ष मिलता है और आप अपने पूरे जीवन को मीनिंगफुल बना सकते हैं। इसके लिए अपने गंदे विचारों को दूर रखते हुए हमेशा अपने भगवान का ध्यान करें और अपने जीवन में महानता को हासिल करें। थैंक यू दोस्तों, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।